हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में क्राफ्ट टू थ्री वन फाइव। तो आज फिर से लेके आई हूँ आपके लिए नई ट्रिक के साथ नए आइडियाज़। तो आज मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, पूरे फाइव आइडियाज़ बताने वाली हूँ जो आपके घर और kitchen के लिए आपको बहुत ही यूज़फुल होने वाले हैं। तो फिर से लेके आई हूँ, देखिए इस तरीके से बचे हुए कपड़ों का पिटारा। तो इसमें मैंने सारे बचे हुए कपड़े के पीसेस रखे हुए हैं। तो इसी में से मैं आपको आज बताने वाली हूँ फाइव बहुत ही प्यारे से आइडियाज़ जो आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो सभी के सभी आइडियाज़ आपके घर के लिए, kitchen के लिए बहुत ज़रूरी हैं और आई होप आपको सारे के सारे आइडियाज़ पसंद आएंगे। तो चलिए मैं इसमें से कपड़े ढूंढ लेती हूँ और बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं आइडिया नंबर वन से। तो इसके लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ, मेरे पास देखिए पुराने सोफ़े के इस तरीके से कुशन कवर्स पड़े हैं, उसी का मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो कुशन तो फट चुके हैं सारे, लेकिन ऊपर वाला कपड़ा अभी भी बहुत अच्छा है, तो मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इसे पूरा अच्छे से साइडों से कट करके देखिए इस तरीके से मैंने पीसेस निकाल लिए। उसके बाद हमें क्या करना है, इन सारे पीसेस को छोटे-छोटे जितने भी पीसेस हैं जॉइन करके मैंने दो रेक्टेंगल पीसेस बना लिए बड़े से देखिए। और मैं क्योंकि ये बनाने वाली हूँ वाटरप्रूफ, इसलिए मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ प्लास्टिक वाली शीट। अगर आप वाटरप्रूफ नहीं बनाना चाहते हैं तो आप ये वाला स्टेप प्लास्टिक शीट का स्किप कर सकते हैं कि प्लास्टिक शीट उसके बीच में मत डालिए, क्योंकि मुझे kitchen के लिए बनाना है और मुझे वाटरप्रूफ चाहिए था, तो इसलिए मैंने प्लास्टिक वाली शीट बीच में डाली है। ये शीट आपको कहाँ मिलेगी और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब हमें इसे पिनअप कर लेना है और बीच में आपको सिलाई नहीं लगानी है, सिर्फ चारों तरफ से सिलाई लगानी है, क्योंकि बीच में प्लास्टिक है, अगर आप सिलाई लगाएंगे तो उसमें होल हो जाएंगे। उसके बाद बस साइडों से आपको इसे पाइपिंग से फिनिश कर देना है। तो चारों तरफ से हम सिंपल पाइपिंग की पट्टी से हमने देखिए फिनिश कर दिया। तो देखिए ये बिल्कुल बनके हमारा रेडी भी हो चुका है। तो कितनी जल्दी बन गया, कितना आसान। और देखिए जो सोफ़े के कवर आप फेंक देते उससे कितनी यूज़फुल चीज़ हमारी बन गई। तो मैं यूज़ करने वाली हूँ इसे kitchen में। तो kitchen में जब हम बर्तन वगैरह धोते हैं तो हमारी सारी शेल्फ़ वगैरह सब गीली हो जाती है जब हम बर्तन रखते हैं उसमें, तो इसीलिए मैं इसे इस तरीके से यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ। इसलिए मैंने इसे वाटरप्रूफ बनाया था। अगर आप इसे एज अ मैट यूज़ करना चाहते हैं तो बिना प्लास्टिक शीट के इसे बना सकते हैं। तो आई होप आपको ये आइडिया भी पसंद आया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ, आइडिया नंबर टू। तो ये आइडिया भी आपको बहुत पसंद आएगा। मैं यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से पुरानी शर्ट का, और इस कपड़े के मेज़रमेंट बता देती हूँ आपको 22 इंच, और ऐसे मैंने लिया है 17.5 इंच। अब हमें क्या करना है, नीचे मैं राइस बैग लगा रही हूँ प्लास्टिक वाला, ये ऑप्शनल है, तो थोड़ा मुझे मजबूत बनाना था इसलिए मैंने राइस बैग इसके अंदर लगा लिया है। आप बिना राइस बैग के भी इसे बना सकते हैं। तो आठ इंच लिया है और ऐसे लिया है दो इंच से छोटी पट्टी, और हम इसे फोल्ड करके एक डोरी सी रेडी कर लेंगे।
उसके बाद यहाँ पे सेंटर पॉइंट लिया है और इसे हम सेंटर पॉइंट में फ़ोल्ड करके रखेंगे। ये हमारा हैंग करने के लिए है और यहाँ पे हम लगा लेंगे सिलाई। अब सेम पीस एक लेना है हमें लाइनिंग का, जो भी आप अंदर की तरफ कपड़ा लगाना चाहते हैं, और उसे रखना है इस तरीके से इसके ऊपर और दोनों तरफ आपको लगा लेनी है सिलाई। उसके बाद सीधा कर लेना है और सीधा करने के बाद यहाँ से दो इंच का मैंने निशान लगा लिया है। दो इंच का निशान लगाने के बाद यहाँ से आपको हाफ इंच का निशान फिर से लगाना है। ये हमारा इलास्टिक को इंसर्ट करने के लिए बना रही हूँ मैं, ये देखिए। तो सेम ऐसे ही दो निशान आपको दूसरी तरफ भी लगाने हैं और यहाँ पे आपको लगा लेनी है सिलाइयाँ। ये देखिए, इसी निशान के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा लिया उसी निशान के ऊपर, तो यहाँ पे हमारा इलास्टिक डालने के लिए बन गया। अब हम इसमें इलास्टिक को इंसर्ट करेंगे। तो नाइन इंच की मैंने यहाँ पे दो पीसेज इलास्टिक लिए हैं। सेफ्टी पिन की मदद से दोनों तरफ हमें इलास्टिक को इंसर्ट कर लेना है। ये देखिए, तो यहाँ इलास्टिक अंदर की तरफ ना जाए तो मैं यहाँ पे पिन लगा लेती हूँ, तो बाद में हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो ये मैंने डाल लिया इलास्टिक को अंदर की तरफ और हम इस पर दोनों कॉर्नर्स पे सिलाई लगा लेते हैं। अब यहाँ पे और दूसरी तरफ सिलाई लगा लीजिए और सेम ऐसे इलास्टिक यहाँ डाल लीजिए। दोनों तरफ इलास्टिक डल गया देखिए। अब आपको क्या करना है, इसे इसके ऊपर फोल्ड करना है और पूरा अच्छे से बिठाते हुए पूरा लंबाई में आपको इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो मैंने सिलाई लगा ली है, रफ एजिस को फिनिश कर लिया है। तो ये हमारा देखिए होल्डर बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है, ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं और मैं बता देती हूँ ये आप यूज़ किस चीज़ के लिए कर सकते हैं। ये देखिए, तो जैसे हमारे गार्बेज बैग वगैरह या इस तरीके से पॉली बैग्स वगैरह होते हैं, वो आप इसमें रख सकते हैं। देखिए, तो यहाँ से हमें इसे पूरा अच्छे से फिल कर देना है। तो एक तरफ से हम इसे फिल करेंगे और दूसरी तरफ से ये हमारा होल्डर बन जाएगा। तो अभी मैं आपको इसको यूज़ करके भी दिखा दूँगी। तो पहले आप इसे अच्छे से पूरा फिल कर लीजिए जितने भी आपके पास पॉली बैग्स हैं या जो हमारे पास डस्टबिन में हम बैग्स लगाते हैं वो भी आप इसमें रख सकते हैं। गार्बेज बैग्स होते हैं उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं उसको स्टोर करने के लिए। ये देखिए, तो यहाँ पे हम इसे हैंग करेंगे। हैंग करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एडहेसिव हुक का। ये ऑनलाइन बहुत ईजिली आपको मिल जाते हैं, अलग-अलग केजीज़ के हिसाब से होते हैं और आप इसे ईजिली kitchen में हैंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, ये मेरा ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल रेडी हो गया। तो जब भी आपको लिफाफा निकालना है इस तरीके का पॉली बैग, तो ऊपर की तरफ से आपको इसमें डालना है, एक बार हैंग कर देना है और बस नीचे की तरफ से आप जो भी पॉली बैग जब भी यूज़ करना है यहाँ से निकाल लीजिए। ये देखिए, तो बहुत इजी है इसे यूज़ करना। तो I hope आपको आइडिया पसंद आया होगा। ये बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ, आइडिया नंबर थ्री। तो ये भी बहुत पसंद आएगा, वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो मैं यूज़ करने वाली हूँ इस तरीके से बचे हुए छोटे-छोटे स्क्रैप फैब्रिक्स का। तो कई बार हमारे पास इस तरीके के पीसेस होते हैं तो आप उनका यूज़ कर सकते हैं। तो कोई भी छोटी इस तरीके से राउंड कटोरी, ग्लास वो लेना है आपको और इसे राउंड शेप में कट कर लेना है।
तो इसी तरीके से देखिए छोटे छोटे राउंड पीसेस मैंने कट कर लिए हैं। तो जो भी बचा कुचा कपड़ा है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए इसे फोल्ड करना है बीच में से। तो एक पीस को बनाने के लिए आपको फाइव सर्कल्स चाहिए, पाँच छोटे छोटे आपको इस तरीके से राउंड सर्कल चाहिए। एक सर्कल बेस में लगा और बाकी के चार सर्कल हमारे ऊपर की तरफ लगे हैं। तो इसमें हमें पाइपिंग नहीं लगानी है, पाइपिंग लगाने का झंझट नहीं है और बहुत ईजिली बनके ये हमारा रेडी हो जाता है। तो देखिए आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से एक एक को नीचे की तरफ कर देना है। जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही करना है, ये देखिए। उसके बाद पूरा राउंड में आपको इसके सिलाई लगा लेनी है। बीच में से हिले नहीं, इसलिए आपको बीच में से पिनअप कर लेना है, चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद कॉर्नर्स पे छोटे छोटे नोचेस लगा लेने हैं ताकि ये हमारा ईजिली बिल्कुल टर्न हो जाए। तो अब हम कर लेते हैं इसे सीधा। तो देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया और सीधा करने के बाद अब आपको क्या करना है, पूरा राउंड में इस पर सिलाई लगा लेनी है कॉर्नर्स पे। तो देखिए कॉर्नर्स पे मैंने सिलाई लगा ली। तो एक मैंने ये बनाया है, एक मैंने देखिए इस तरीके से कलरफुल बनाया है जो दूसरे कपड़े के पीसेस होते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप घर पे ही कॉस्टर्स बना सकते हैं और इन्हें यूज़ कर सकते हैं। बनाना भी बहुत इजी है। तो I hope आपको ये आइडिया भी पसंद आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट आइडिया देखते हैं। नेक्स्ट आइडिया के लिए भी मैं इसी तरीके से वेस्ट कतरनों का यूज़ करने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो मैं छोटे-छोटे इसमें से पीसेस कट कर लेती हूँ। तो ये आइडिया भी आपको बहुत पसंद आएगा। तो देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं काफ़ी सारे, और इन्हें हम जॉइन करके पहले एक स्क्वायर बना लेंगे। तो इन सारे पीसेस को मैं जॉइन करने वाली हूँ आपस में। देखिए सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद दूसरे वाला पीस लेंगे, उस पर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारे जॉइन हो गए। इसी तरीके से बाकी भी जॉइन करेंगे। तो ये हो गया। अब इन्हें आपस में जॉइन कर लीजिए, पहले ऐसे और सिलाई लगा लीजिए और उसके बाद जो ऊपर वाला है उसे भी इसके ऊपर रखते हुए सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए हमारा ये रेडी हो गया। वैसे नाप बता देती हूँ तो 5.5 पॉइंट इंटू फाइव इंच का ये रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, नीचे कपड़ा, बीच में राइस बैग और ऊपर ये रख लिया और इसके चारों तरफ सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए अच्छे से सिलाई लगा ली तो क्विल्ट हो गया। अब फिर से कोई भी राउंड चीज़ लेके इसे आप राउंड शेप में कट कर लीजिए। तो ये मैंने कटोरी रख दी, मुझे थोड़ा बड़ा बनाना था तो थोड़ा थोड़ा मार्जिन भी दे दिया इसमें, और हम इसे कट कर लेते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा राउंड शेप हमारा कितना मल्टी कलर में सुंदर लग रहा है। बस अब आपको चारों तरफ इसके पाइपिंग लगा लेनी है ताकि हमारा अच्छे से बिल्कुल फिनिश हो जाए।
पूरे राउंड में हम इसे पाइपिंग से फिनिश कर लेंगे। तो देखिए पाइपिंग से फिनिश कर लिया तो मल्टी कलर में कितना सुंदर लग रहा है। तो इस तरीके के मल्टी कलर में कॉस्टर्स आप घर पे ही बना सकते हैं, वॉशेबल हैं, जब भी ईज़िली आप वॉश कर सकते हैं। तो कितने सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो ये आइडिया भी आपको बहुत पसंद आएगा।
तो देखिए इस तरीके से कपड़े लिए हैं हमने, ऊपर मेन फैब्रिक है, बीच में फॉर्म शीट है, सबसे नीचे लाइनिंग है। सबसे पहले हम सिलाई लगा के इसे क्विल्ट कर लेंगे। देखिए सिलाई लगानी है अच्छे से इसके ऊपर। ये हमने देखिए सिलाई लगा के क्विल्ट कर लिया। सेम ऐसा ही मैंने एक और पीस क्विल्ट किया है। एक मैंने लिया है थर्टीन बाय थर्टीन, दूसरा है टेन बाय टेन इंच का। तो टेन बाय टेन इंच का पीस हम साइड पे रख देते हैं और ये जो बड़े वाला है thirteen inch into thirteen inch का पीस, इस पर हम राउंड में शेप दे देंगे। तो हमने इसे इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। इस तरीके से राउंड पे निशान लगाते हुए देखिए हम इसको राउंड में कट कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हम छोटे वाले पीस को भी कट कर लेंगे, टेन बाय टेन इंच वाले को, इसे भी हम कट कर लेंगे। तो देखिए दोनों पीसेस हमारे पास रेडी हो गए, एक बड़ा और एक छोटा। अब हमें क्या करना है, बड़े वाला पीस लेना है थर्टीन बाय थर्टीन इंच वाला, और इसे हम साइडों से देखिए इस तरीके से सेंटर पॉइंट्स को मार्क कर लेंगे। ये मैंने देखिए सेंटर पॉइंट्स को मार्क कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इन पॉइंट्स को हम आपस में मिला लेंगे और फिर हम इनकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको आपस में मिला लेना है तिरछा, और अब हम इसी शेप में इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमने कटिंग कर ली। अब हम इसे पाइपिंग से फिनिश करेंगे। तो मैंने पाइपिंग ले ली, तीन तरफ से हमें, दो तरफ से हमें इसे फिनिश करना है। ये मैंने दो तरफ से फिनिश कर दिया। फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लीजिए। बाकी के पीसेस भी इसी तरीके से रेडी कर लीजिए। ये हमारे चारों पीसेस रेडी हो गए। अब हमें इनके सबके सेंटर में मार्क करना है। तो चारों पीसेस के इस तरीके से सेंटर में निशान लगा लीजिए। तो देखिए मैंने चारों पीसेस के इस तरीके से निशान लगा लिया सेंटर में। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा टेन बाय टेन इंच वाला है इस पे भी हम सेंटर में पूरा निशान लगा लेंगे। अब हम इन पीसेस को देखिए इस तरीके से मिलाते हुए सेंटर पॉइंट को मार्क से आपको मिलाना है और चारों पीसेस को हम अटैच करेंगे। पहले आपको सामने वाले दो पीसेस अटैच करने हैं, इसके सामने वाला, उसके बाद बाकी के दो सामने वाले पीसेस को हम अटैच करेंगे। तो निशान जो हमने लगाए थे उन्हीं निशानों को मिलाते हुए आपको अटैच करना है। ये देखिए, तो निशान के साथ देखिए मैं निशान को मिला रही हूँ और हम इसे अटैच कर लेंगे। तो ये हमारा ओवरलैप आएगा एक दूसरे के ऊपर। ये देखिए इस तरीके से ओवरलैप करते हुए पूरा सिलाई लग जाएगी। सेम इसी तरीके से ये वाला भी।
अब हमें क्या करना है, अब हम इसको साइडों से पाइपिंग से फिनिश करेंगे। ये हमारा राउंड हो गया। अब मैं पाइपिंग ले लेती हूँ। ये मैंने पाइपिंग ले ली। अब इसे हम दूसरी तरफ रखेंगे और पलटते हुए सिलाई लगाते हुए पाइपिंग से इसे फिनिश कर लेंगे। ये देखिए पूरा राउंड में हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है। ये मैंने सिलाई लगा ली। अब इसे दूसरी तरफ को पलटते हुए पूरे राउंड पे इस पर सिलाई लगा लीजिए। ये देखिए राउंड पे सिलाई लगा ली। तो देखिए हमारा रोटी कवर ये बिल्कुल रेडी हो गया। अब इसमें देखिए हमने इसे ओवरलैप हुआ था हमारा, देखिए तो ओवरलैप होने की वजह से साइड में हमारा देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन बन जाता है। तो अगर आप ज़्यादा रोटियां भी रखते हैं तो साइड से देखिए हमारा इस तरीके से इसका साइड वाला बेस बन जाता है। तो आप इसमें ज़्यादा रोटियां भी रख सकते हैं। देखिए तो मैं आपको रोटी रख के दिखा देती हूँ। तभी मैंने छः सात रोटियां रखी हैं, तो इसमें आप अभी और रख सकते हैं आराम से। ये देखिए तो ये हमारा ओवरलैप कर जाता है, तो साइड से हमारा ये खुला नहीं रहेगा और रोटियां आपकी बिल्कुल गर्म रहेंगी। देखिए चारों तरफ से क्लोज हो गया। तो ये हमारा देखिए छोटा सा क्यूट सा और बहुत ही जल्दी बनने वाला रोटी कवर देखिए बिल्कुल रेडी हो गया।
अगर आप कहीं ट्रैवलिंग वगैरह पे भी जा रहे हैं तो इस तरीके से थोड़ी सी छः सात रोटियां पैक करके इसमें ले जा सकते हैं। ऑफिस वगैरह गोइंग है तो भी इसमें रोटी रख के ले जा सकते हैं। तो I hope आपको ये वाली वीडियो भी पसंद आई होगी।
तो ये थे कुछ छोटे छोटे आइडियाज़। तो I hope आपको सारे आइडियाज़ अच्छे लगे होंगे। फिर भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन से वाला आइडिया सबसे अच्छा लगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.